हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए इस वीडियो में हम लोग जो है पेट का जो सीरीज अपना मैराथन का कर रहे हैं, सीधी बात नो बकवास। और आज इस सेशन में हम लोग देखेंगे physics का जो है पूरा जो है मैराथन। जैसा कि आपको ऊपर दिख रहा होगा कि bhautik vigyaan और उससे ऊपर आपको दिख रहा है general Science या सामान्य विज्ञान। आपके सिलेबस में जो दिया है उन्होंने लिख रखा है सामान्य विज्ञान, जिसमें जो है सामान्य bhautik vigyaan, सामान्य रसायन विज्ञान और सामान्य जीव विज्ञान। तो हम जो है पूरा जो है मैराथन में लगभग आधे घंटे की आपकी क्लास होगी और पूरा physics को इसी आधे घंटे में कवर करेंगे और 95% चांस है कि क्वेश्चन यहाँ से एग्जाम में बाहर नहीं जाएंगे। ठीक है, तो सारे जो एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं जो बार बार रिपीट होते हैं और जो बहुत सारे इंपॉर्टेंट है, पूरा physics का निचोड़ जो है इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। इससे बाहर जो है जो है आपको मुझे नहीं लगता कि इससे बाहर एग्जाम में पूछे जाएंगे, क्योंकि पिछली बार भी यहीं से पेट में क्वेश्चन आए थे। ये जो है वीडियो UPSSSC की अगर तैयारी करते हैं पेट की वीडियो, ठीक है, या फिर वन रक्षक किसी भी आप परीक्षा की तैयारी करते हैं, P C S, R O, R O, सभी के लिए ये महत्वपूर्ण है। ये घटनाचक्र लूसेंट और जो पीसीएस की घटनाचक्र आती है वहाँ का ये निचोड़ है, वहाँ कई तीनों चारों बुक से जो है ये कंटेंट लिया गया है और पूरा जो है सिलेबस वाइज physics जितना भी है सब कुछ हमने ले लिया इस वीडियो में। आपको वीडियो छोटा भले लगे लेकिन इसमें कंटेंट छोटा नहीं, आप लोग मिला लीजिएगा अपने बुक से देख लीजिएगा क्या छोटा है क्या नहीं। इसमें कुछ भी नहीं छोड़ा गया है, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को शामिल किया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, और वीडियो जब चालू होगा तो फिर सीधी बात होगी, नो बकवास। तो physics पढ़ते हैं हम लोग, bhautik vigyaan. अब इसमें क्या देखेंगे हम लोग, जो इम्पोर्टेंट है कि जैसे physics में बहुत ज़्यादा योगदान रहा है न्यूटन का, तो पहले न्यूटन के बारे में देखते हैं। न्यूटन ने अपने गति के तीन नियम दिए थे। कितने नियम? गति के तीन नियम हैं उनके। सीधा सीधा एग्जाम में पूछा जा सकता है कि न्यूटन ने कितने गति के नियम दिए, तीन नियम। पहला था जड़त्व का नियम, दूसरा है संवेग संरक्षण का नियम, इसी को कहते हैं बल बराबर द्रव्यमान गुणे त्वरण, मतलब force is equal to mass into acceleration. और तीसरा न्यूटन का नियम जो गति का है वो है एक्शन रिएक्शन लॉ, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। मतलब अगर आप दीवार पर जो है अपने मुक्के को मारते हैं तो जितना तेज आप मुक्के को मारेंगे दीवार में, जितना दर्द दीवार को होगा उतना भी दर्द आपको पीछे से वार मिलेगा हाथ में। जैसे बंदूक की गोली आप चलाते हैं तो जितना तेज दबाते हैं उससे ज़्यादा आपको झटका लगता है ना, तो वही एक्शन रिएक्शन, ये क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है जो है न्यूटन का तीसरा नियम। तो न्यूटन ने गति के अपने तीन नियम दिए थे, जड़त्व का नियम, संवेग संरक्षण का नियम और क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। ठीक है, बात कर लेते हैं कि न्यूटन की जो पुस्तक का नाम था वो क्या नाम था। न्यूटन की बुक का नाम था प्रिंसिपिया, और इसी बुक में, इसी बुक में न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण का नियम भी दिया है। ठीक है, जैसा कि आप सबने बचपन से ही कहानी पढ़ा होगा, न्यूटन जो है गार्डन में बैठे थे, उन्होंने देखा कि ये पल्ले जो है पेड़ से टूट के गिरा, तो कहीं ना कहीं घर्षण हुआ है और ग्रेविटी, इस पृथ्वी पे ग्रेविटी है, तो इसी सबको लेकर उन्होंने एक पुस्तक लिखा प्रिंसिपिया, और उसमें जो है गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया था न्यूटन ने।
चलिए हम लोग देखते हैं कुछ मात्रक। देखिए जो आपका एसआई पद्धति में है, एसआई पद्धति में आपके सात जो है मूल मात्रक हैं, बाकी अन्य महत्वपूर्ण एसआई मात्रक भी हम लेंगे जो आपके पेट एग्जाम में पूछे गए थे या इस बार पूछे जाने की संभावना है। ठीक है, पहले हम लोग बात कर लेते हैं जो आपके सात मूल मात्रक हैं उनमें से लंबाई की मात्रा मात्रक मीटर, द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम, समय का मात्रक सेकंड, विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर, ताप का मात्रक केल्विन, ज्योति तीव्रता का मात्रक कैंडेला, पदार्थ की मात्रा का जो मात्रक होता है वो है मोल होता है। बात कर लेते हैं कुछ और महत्वपूर्ण एसआई पद्धति के <clears throat> मात्रक हैं उनमें, जैसे एसआई में आपका होता है उष्मा, कार्य और जूल। उष्मा, कार्य और ऊर्जा, इनका मात्रक एसआई पद्धति में जूल होता है तीनों का। दाब का मात्रक पास्कल, बल का मात्रक न्यूटन होता है, लेकिन सीजीएस पद्धति में अगर बात करें तो सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक डाइन होता है, डाइन। ठीक है, आवृत्ति का मात्रक मात्रक जो है हर्ट्ज होता है, विभवांतर का मात्रक वोल्ट होता है। ये सब मैं आपको एसआई पद्धति में बता रहा हूँ और एसआई ही आपका एग्जाम में पूछा जाता है, सीजीएस का जमाना चला गया अब। ठीक है, बात करते हैं अगला, वायुमंडलीय दाब का मात्रक बार होता है, तरंग दैर्ध्य का मात्रक एंगस्ट्राम होता है और प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम। और पिछली बार यही एग्जाम में आपसे पूछा गया था कि प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है, तो ओम होता है प्रतिरोध का मात्रक, ये पेट में पूछा गया था। वही बात करते हैं प्रतिरोधकता, प्रतिरोधकता की बात, तो प्रतिरोधकता का मात्रक होता है ओम मीटर। प्रतिरोधकता का मात्रक होता है ओम मीटर, ये आपको कंफ्यूज नहीं होना है। प्रतिरोध का ओम होता है और प्रतिरोधकता का ओम मीटर होता है, और एक्सीलरेशन या त्वरण का मात्रक होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो ये महत्वपूर्ण जो है हमने मात्रक लिए थे एसआई पद्धति में, सात मूल मात्रक, बाकी जो अन्य इंपॉर्टेंट मात्रक हमने लिए थे। अब देखते हैं कि मापन यंत्र एवं पैमाने, जो आपके महत्वपूर्ण पैमाने और मापन यंत्र, यहाँ से जरूरी क्वेश्चन एग्जाम में आपको पूछा जाता है physics में, तो उसमें जो है आइए देखते हैं। जैसे वर्षा मापने के यंत्र को क्या कहते हैं, तो रेन गेज। आर्द्रता मापने को यंत्र को हाइग्रोमीटर। द्रव का आपेक्षिक घनत्व जिसे मापा जाता है उसको हाइड्रोमीटर। देखिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है। एक होता है हाइग्रो, हाइग्रोमीटर से आर्द्रता को मापा जाता है, ठीक है, कि वायुमंडल में जो आर्द्रता है या नमी को मापा जाता है हाइग्रोमीटर से। और द्रव का जो आपेक्षिक घनत्व है उसको हम मापते हैं उसको हाइड्रोमीटर से। हाइड्रो मतलब पानी, यानी द्रव का आपेक्षिक घनत्व हाइड्रोमीटर से, कंफ्यूज नहीं होना आपको। ध्वनि की तीव्रता ऑडियोमीटर से, समुद्र की गहराई फैथोमीटर या फैदोमीटर से, उड़ते विमान की ऊंचाई को अल्टीमीटर से हम लोग मापते हैं। ये सब आपके यंत्र और मापन पद्धति हैं। सूर्य किरणों की तीव्रता कि देखना है कि सूर्य जो किरणें हैं उनकी कितनी तीव्र वो किरणें हैं, उसको मापते हैं हम एक्टियोमीटर से। पवन का वेग, ठीक है, या वायु का ये वेग जो मापते हैं एनीमोमीटर, मोस्ट इंपॉर्टेंट। सोने की शुद्धता मापते हैं कैरेट से। और पिछली बार एग्जाम में पूछा गया था कि 18 कैरेट, जो 18 कैरेट आपका सोना होता है वो कितना परसेंट शुद्ध सोना होता है, तो वो 75% राइट आंसर है, ये पेट में पिछली बार पूछा गया था। और 24 कैरेट जो है शुद्ध सोना होता है, तो आप सॉल्व करेंगे चौबीस इजकल टू हंड्रेड, तो अट्ठारह का हो जाएगा अट्ठारह इंटू चौबीस अपान हंड्रेड, ठीक है, चलिए बात करते हैं आगे। अभी मैं आपको केमिस्ट्री में उसको सॉल्यूशन बताऊंगा कैसे निकलता है वो सोने का, कितने परसेंट का पूछ ले। मान लीजिए पिछली बार अठारह पूछा था, इस बार पंद्रह पूछ ले, तो कैसे निकालेंगे आप लोग। चलिए पवन का वेग हो गया, सोने की शुद्धता कैरेट से मापते हैं। दूध की गुणवत्ता को हम लोग लैक्टोमीटर से, और जो उच्च तापमान होता है हाई टेम्परेचर उसको मापते हैं पायरोमीटर से। रक्तचाप का मापन जो करते हैं, ब्लड प्रेशर जिससे जिसको हम लोग मापते हैं उसको कहते हैं स्फिग्मोमैनोमीटर। विद्युत धारा मापने का यंत्र उसको हम लोग एमीटर कहते हैं। चलिए बात करते हैं अब कुछ राशियां हैं जिसमें सदिश राशि और अदिश राशि। सदिश राशियां ऐसी राशियां होती हैं कि जिनमें हमें परिमाण व दिशा की आवश्यकता होती है। ठीक है, सदिश राशियां ऐसी राशियां होती हैं जिनमें हमें परिमाण व दिशा दोनों की आवश्यकता होती है, उसे हम सदिश राशियां कहते हैं। जैसे वेग, बल, त्वरण आदि, ये सब क्या हैं, सदिश राशियां हैं। ठीक है, अदिश राशियां क्या होती हैं, ऐसी राशियां जिसमें हमें सिर्फ परिमाण की आवश्यकता होती है, दिशा की नहीं, वो जो है अदिश राशियां होती हैं। जैसे कि आपको नाम में ही लिख रहा होगा सदिश, सा मतलब साथ में, दिशा मतलब दिशा, जिसके साथ में परिमाण के साथ दिशा हो, और आदिश मतलब आदिश मतलब जो दिशा ना हो, वहाँ सिर्फ परिमाण हो। जैसे अदिश राशियाँ जैसे द्रव्यमान, तापमान, समय, ऊर्जा, शक्ति, ये सब आपकी अदिश राशियाँ हैं। चलिए बात करते हैं अब हम लोग लेंस के बारे में। अभी मैं आपको देखिए पहले एक चीज़ बता देता हूँ लेंस और दर्पण में अंतर, ताकि आप लोग यहाँ से मैंने दर्पण भी बीच में लिख दिया है तो आप जैसे समझ जाएं क्या है। जैसे दाढ़ी बनाने के लिए दर्पण होता है तो आपको पता लग जाए कि कैसा दर्पण होता है। देखिए लेंस क्या होता है और दर्पण क्या होता है, पहले दोनों चीज़ को समझ लीजिए, फिर हम लोग आगे बात करेंगे। लेंस होता है कि जो चश्मे में लगता है, ठीक है, जो डॉक्टर वगैरह देखते हैं उसके दोनों तरफ आपको देख सकते हैं, ट्रांसपेरेंट होता है, दोनों साइड दिखता है। लेकिन दर्पण क्या होता है, दर्पण से आप सिर्फ एक साइड देख सकते हैं और दूसरे साइड उसको लेप लगा होता है, ब्लैक कलर या किसी कलर का जो है पट्टी होती है। जैसे आप जो शीशा देखते होंगे पीछे लेप रहता है, ठीक है, गाड़ियों में जो शीशा साइड मिरर होता है उसमें लेप लगा होता है तो दर्पण होता है। और लेंस होता है जैसे चश्मा हो गया, डॉक्टर जिसे देखते हैं, ये सब लेंस है जो दोनों साइड से खुले होते हैं। तो आप यहाँ से अपने हिसाब से छांट लीजिए। जैसे avtal lens की बात करते हैं, कॉन्वेक्स लेंस इसको अंग्रेजी में कहते हैं। और avtal lens जिसको निकट दृष्टि दोष होता है उसके लिए प्रयोग किया जाता है। कि निकट दृष्टि में क्या, क्या होता है, जो निकट दृष्टि दोष होता है उसमें दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई देती हैं। आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि जो दृष्टि दोष जिस इंसान को है उसको वही चीज़ें दिखाई देती हैं। अगर किसी को निकट दृष्टि दोष है यानी उसको निकट की दृष्टि जो है साफ-साफ दिख रही है, लेकिन दूर की वस्तु नहीं दिखती, तो वहाँ पर हम क्या इस्तेमाल करेंगे दूर को देखने के लिए, avtal lens का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, avtal lens और कहाँ कहाँ पे लगा होता है उसको देख लेते हैं। वाहनों की हेडलाइट में, जो भी आपके फोर व्हीलर हैं या जो भी बाइक है, सभी के हेडलाइटों में avtal lens का प्रयोग किया जाता है। दाढ़ी बनाने के लिए अवतल दर्पण, सर्च लाइट में इसको कहीं कहीं जो है खोज बत्ती के नाम से लिखा होता है, तो आप कंफ्यूज नहीं होना, सर्च मतलब खोज, लाइट माने बत्ती, तो खोज बत्ती भी पूछ लिया जाता है। तो सर्च लाइट, सोलर कुकर, आँख, कान, नाक, गला, इन सभी के जो इलाज में डॉक्टरों द्वारा प्रयोग किया जाता है उसको avtal lens में।
प्रयोग किया जाता है avtal lens का। बात कर लेते हैं uttal lens या दर्पण की, इसको बोलते हैं कॉनकेव लेंस। दूरदृष्टि दोष, इसमें जो है दूर की वस्तुएं साफ साफ दिखाई देती हैं लेकिन निकट की वस्तुएं साफ साफ नहीं दिखाई देती, इसके लिए हम लोग uttal lens का प्रयोग करते हैं। uttal lens आपका जो है कुछ इस प्रकार से होता है, ठीक है। और बात करते हैं avtal lens का, तो avtal lens आपको ऐसे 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 इस प्रकार से होता है, जो किरणें होती हैं इस प्रकार से जाती हैं avtal lens में। चलिए तो कॉनकेव लेंस देख लेते हैं कि इसमें दूरदृष्टि होता है कि निकट की वस्तु जो हमको साफ साफ नहीं दिखाई देती है, सिर्फ दूर की दिखाई देती है, तो इसके लिए हम लोग uttal lens का इस्तेमाल करते हैं। और uttal lens का कहाँ कहाँ प्रयोग करते हैं, जैसे वाहनों के साइड मिरर में उत्तल दर्पण का प्रयोग करते हैं। जो आपने देखा होगा फोर व्हीलर वगैरह, तो साइडों में जो शीशा आप देखते हैं कि सभी लोगों को सिकोड़ के एक साथ रख देता है, छोटे छोटे दिखाई देते हैं, तो उसमें उत्तल दर्पण का प्रयोग होता है। प्रयोगशाला में और ज्योतिषी द्वारा हाथ देखने में और घड़ी साज के द्वारा। घड़ी साज का मतलब जो आप, आपकी क्लॉक है, घड़ी है, और घड़ी के शीशे के अंदर जब आप लोग देखते हैं जो सुइयाँ चलती रहती हैं छोटे छोटे, तो वहाँ पर जो है uttal lens का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि ध्वनि के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से जरूर एग्जाम में क्वेश्चन आपके बनते हैं कि ध्वनि की तीव्रता को जो मापने की इकाई है उसका नाम डेसिबल है। मैंने इसको ऊपर इसलिए नहीं लिखा क्योंकि यहाँ से संबंधित बहुत सारी बातें हैं। ध्वनि तीव्रता का जो मापन है उसको हम लोग डेसिबल कहते हैं और शॉर्ट में इसको डीबी बोलते हैं। अब बात कर लेते हैं हृदय की जो धड़कन है वो कितने डेसिबल तक होती है। यहाँ देखिए सब कुछ लिखा हुआ है कि घड़ी, फुसफुसाहट, अस्पताल, ट्रैक्टर, जेट विमान, मतलब कितने आवाज़ जो है एक सीमा आपसे पूछ लिया जाता है कि साधारण बातचीत में कितने में होती है, मनुष्यों द्वारा बातचीत कितने में होती है, ठीक है। तो ये इसके बारे में देखते हैं। हृदय की धड़कन जो है दस डेसिबल तक आवाज़ करती है, जो आपका हार्ट रेट है धक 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 करता है वो दस डेसिबल में। और जब आप किसी से फुसफुसाहट की बात करते हैं तो वो बीस डेसिबल का, और जो घड़ी का टिक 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 है, अगर कमरा शांत हो और घड़ी में इसमें टिक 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 करती है तो वो तीस डेसिबल का आवाज़ करती है। बात करते हैं अस्पतालों में, जो शोरगुल होता है अस्पताल में वो चौहत्तर डेसिबल का होता है। साधारण बातचीत अगर आप करते हैं तो तीस से चालीस डेसिबल, जोर से बात करते हैं, ठीक है, शोरगुल करते हैं तो पचास से साठ डेसिबल, और ट्रैक और ट्रैक्टर का जो आवाज़ होता है वो नब्बे से सौ डेसिबल होता है। जब खेती की जाती है ट्रैक या ट्रैक्टर से, ट्रक रोड पे चलता है, ट्रैक्टर से खेती की जाती है तो उसका आवाज़ जो है नब्बे से सौ डेसिबल होता है। जब सायरन बजता है तो उसका एक सौ दस से एक सौ बीस डेसिबल, और जो वायु जेट विमान है वो सबसे ज़्यादा आवाज़ करते हैं एक सौ चालीस से लेकर एक सौ पचास डेसिबल तक, ठीक है। तो आपको ये जो है याद रखना है। बात कर लेते हैं आगे, ध्वनि से बातें चल रही हैं तो ध्वनि के बारे में बात करेंगे, जो साउंड है, ठीक है। ध्वनि का तारत्व यानी पिच, तारत्व को हम पिच बोलते हैं। ध्वनि का जो तारत्व है वो आवृत्ति पर निर्भर करता है, ठीक है। जो तारत्व मतलब पिच है कि किसकी आवाज़ मोटा होगा, किसका आवाज़ पतला होगा, कौन सुरीला बोलेगा, ठीक है, कौन भड़काऊ बोलेगा, ये जो जिसका गला जिस तरीके से होगा वो किस पर निर्भर करता है कि ध्वनि का तारत्व जो निर्भर करता है वो आवृत्ति पर निर्भर करता है। साफ साफ एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि ध्वनि का जो है आवृत्ति किस पर निर्भर करता है, तो उसकी तारत्व पर, पिच पर निर्भर करता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं श्रव्य तरंगे, अपश्रव्य तरंगे, पराश्रव्य तरंगे।
तो देखिए आपका श्रव्य तरंगे पहले हैं, ठीक है, जिसको हम सुन सकते हैं। उसमें 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज की आवृत्ति तक जो तरंग होती है उसको हम श्रव्य तरंगों के नाम से जानते हैं। और मनुष्यों द्वारा सुनी जाने वाली ध्वनि जो है उसी को श्रव्य तरंगे कहते हैं। हम लोग बीस बीस हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज की आवृत्ति के बीच में तरंगों को सुन सकते हैं, इसी को श्रव्य तरंगे कहते हैं। अपश्रव्य तरंगे क्या होती हैं? 20 हर्ट्ज से कम की आवृत्ति जो होती हैं उसको अपश्रव्य तरंगे कहते हैं। और पराश्रव्य तरंगे होती हैं जो 20,000 हर्ट्ज से अधिक की आवृत्ति वाली होती हैं, जैसे चमगादड़ वगैरह सुनती हैं तो उसको हम लोग पराश्रव्य तरंगे कहते हैं, ठीक है। बाकी 20 हर्ट्ज के ऊपर कुत्ते बिल्ली भी सुनते हैं श्रव्य तरंगों में। चलिए बात कर लेते हैं अब कैपिटल जी स्मॉल जी के बारे में। गुरुत्वीय त्वरण स्मॉल जी का न्यूनतम मान कहाँ होता है? तो सबसे जो न्यूनतम मान होता है वो भूमध्य रेखा पर, ठीक है। जैसे ये पृथ्वी, आपको मान लीजिए पृथ्वी है, ठीक है, आपकी तीन रेखाएं गई हैं एक नीचे से, ठीक है, फिर से बना देता हूँ। यहाँ ध्रुव हो गया, दोनों साइड उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव, बीच से गई है भूमध्य रेखा विषुवत रेखा, साढ़े तेईस डिग्री से गई है ऊपर कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री गई है नीचे मकर रेखा। तो जो आपका ये भूमध्य रेखा है, ठीक है, इसी पर स्मॉल जी का मान गुरुत्वीय त्वरण जो है सबसे कम होता है कहाँ? भूमध्य रेखा पर। और कहा जा रहा है कि गुरुत्वीय त्वरण का जी का मान सबसे अधिक कहाँ होता है? तो होता है ध्रुवों पर। ये आपका जो ध्रुव है यहाँ यहाँ स्मॉल जी का अधिकतम मान ध्रुवों पर और न्यूनतम मान भूमध्य रेखा पर। ये सीधा सीधा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है। अब बात कर लेते हैं कि चंद्रमा पर स्मॉल जी का मान पृथ्वी के स्मॉल जी का मान का एक बटे छः होता है। मान लीजिए किसी व्यक्ति का भार 100 किलोमीटर है पृथ्वी पर, तो वह चंद्रमा पर कितना हो जाएगा? 100 का एक बटे छः, सोलह पॉइंट कुछ किलोग्राम हो जाएगा। इसका मतलब जो द्रव्यमान की बात की जा रही है, भार की बात की जा रही है, in the sense of weight. चलिए आगे बात करते हैं तरंगों के प्रकार। अब देखते हैं तरंग कितने प्रकार की होती है। तरंग देखिए मुख्यतः दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी? यांत्रिक तरंग और दूसरा है अयांत्रिक तरंग, जिसको हम लोग विद्युत चुंबकीय तरंग के नाम से भी जानते हैं। अब एक एक करके हम लोग देखेंगे। पहला यांत्रिक तरंग के बारे में देखते हैं। देखिए यांत्रिक तरंग जो है ये भी जो है दो प्रकार की होती हैं, अनुदैर्ध्य तरंग और अनुप्रस्थ तरंग। अनुदैर्ध्य तरंग जो होती है वो समांतर चलती है, पैरेलल चलती है, और जो अनुप्रस्थ तरंग होती है वो जो है लंबवत चलती है, ठीक है। अनुदैर्ध्य तरंग ध्वनि, जैसे ध्वनि क्या है, अनुदैर्ध्य तरंग है, अनुदैर्ध्य तरंग है ध्वनि। अनुप्रस्थ तरंग क्या है, प्रकाश। तो ऐसे आपको अगर ट्रिक में याद रखना है तो अनुप्रस्थ, प्रस्थ मतलब प्रकाश, प्रा गया प्रस्थ, यहाँ पे प्रा नहीं आ रहा, अनुदैर्ध्य, दैर्ध्य आ रहा, ध मतलब ध्वनि, तो कंफ्यूज नहीं होना है। अनुदैर्ध्य जो है ध्वनि, अनुप्रस्थ जो है प्रकाश होती है। बात करते हैं इसी का दूसरा जो है प्रकार, वो है विद्युत चुंबकीय electro magnetic wave जो बात करते हैं, विद्युत चुंबकीय तरंगे। चलिए इसके बारे में देख लेते हैं।
देखिए जो ये तरंगे हैं एक सीरियल वाइज चलती हैं, जैसे गामा किरण, एक्स किरण, परावैगनी किरण, दृश्य किरण, अवरक्त किरण, लघु रेडियो किरण, दीर्घ रेडियो किरण। ठीक है, तो gamma, X, ultraviolet, visible rays, infrared, microwave, radio wave. तो एक साइज से आपको चलना है और ये जो सात जो है किरणें हैं सीरियल से चल रही हैं। ठीक है, इसमें जो तरंग दैर्ध्य है वो बढ़ते क्रम में लिखा गया है। सबसे कम तरंग दैर्ध्य गामा, उससे ज़्यादा एक्स, उससे ज़्यादा परावैगनी, उससे ज़्यादा दृश्य की, फिर उससे ज़्यादा तरंग दैर्घ्य अवरक्त की, उससे ज़्यादा तरंग दैर्घ्य लघु की, उससे ज़्यादा तरंग दैर्घ्य दीर्घ रेडियो की। तो सबसे ज़्यादा तरंग दैर्घ्य वाला कौन होता है? सबसे ज़्यादा तरंग दैर्घ्य वाला दीर्घ रेडियो तरंग होता है। अब बात कर लेते हैं कि आवृत्ति का, तो सबसे कम जो जिसका ज़्यादा सबसे ज़्यादा तरंग दैर्घ्य होगा उसकी आवृत्ति सबसे कम होगी। तो जो दीर्घ रेडियो तरंग है उसकी आवृत्ति सबसे कम, फिर उससे ज़्यादा लघु रेडियो, उससे ज़्यादा अवरक्त की, उससे ज़्यादा दृश्य की, उससे ज़्यादा परावैगनी की, उससे ज़्यादा एक्स की और उससे ज़्यादा गामा की। मतलब सबसे ज़्यादा आवृत्ति वाला जो तरंग है वो है गामा किरण। तो गामा किरणों की आवृत्ति सबसे ज़्यादा होती है और उसका उल्टा कर दीजिएगा तो रेड, दीर्घ रेडियो तरंग की तरंग दैर्ध्य जो है सबसे अधिक होती है। जिसका तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होगा उसका आवृत्ति सबसे कम होगी। देखिए अब सर्वाधिक भेदन क्षमता या सर्वाधिक भेदन क्षमता दोनों का मतलब एक ही होता है, और जिसमें जो जिस किरण में सर्वाधिक भेदन क्षमता होती है उस किरण को हम लोग गामा किरण के नाम से जानते हैं। और गामा किरण की खोज किया था पॉल विलार्ड ने। बात करते हैं कुछ और तरंगे हैं जैसे लघु रेडियो तरंग, इसका उपयोग हम लोग कहाँ करते हैं? तो रेडियो, टेलीविज़न, टेलीफोन में हम लोग जिस तरंगों का उपयोग करते हैं उसको हम लोग लघु तरंगों का तर, लघु तरंग कहते हैं, उसको हम लोग इंग्लिश में माइक्रोवेव्स के नाम से जानते हैं। आगे बढ़ते हैं, कोहरे में फोटोग्राफी जो की जाती है उसमें कौन सी किरण होती है? अवरक्त इंफ्रारेड किरण। पानी को शुद्ध करने के लिए कौन सी किरण का प्रयोग किया जाता है? तो पराबैंगनी किरण, अल्ट्रावायलेट रेस। इंपॉर्टेंट, सारे इंपॉर्टेंट है और physics का आप, आपका एक भी टॉपिक छूटने वाला नहीं है। अब बात कर लेते हैं कि दृश्य प्रकाश जो हमने अभी देखा था चौथे नंबर पे, जो दृश्य प्रकाश था विजुअल रेस, उसके बारे में। देखिए ये आपने रंग पढ़ा होगा कि बैजानी आ पिनाला, ठीक है, तो बैगनी, जामुनी, नीला, आसमानी, हरा, पीला, नारंगी, लाल, इस प्रकार से। तो जो आपका सीरीज चलता है उसमें हम बात करते हैं कि तरंग दैर्ध्य का। जैसे हमने उसमें देखा था अभी ऊपर कि इधर से सबके सबसे कम तरंग दैर्ध्य होगा, फिर बढ़ते क्रम में तरंग दैर्ध्य चलेंगे, जामुनी, नीला, आसमानी, हरा, पीला, नारंगी, लाल, ये सबका जो है तो सर्वाधिक तरंग जो दैर्ध्य होगा वो होगा लाल का। इसका उल्टा कर देंगे तो आवृत्ति का सबसे कम आवृत्ति लाल की, फिर नारंगी की, फिर पीला की, यानी सबसे ज़्यादा आवृत्ति जो होगी वो होगी बैगनी की। तो बैनी आ पिनाला जो था, ठीक है, तो उसमें जो है सर्वाधिक तरंग दैर्ध्य लाल की होती है और इसका उल्टा कर देंगे तो सर्वाधिक आवृत्ति जो है बैगनी की हो जाती है।
आगे बात करते हैं कि सबसे कम प्रकीर्णन, तो सबसे कम प्रकीर्णन लाल रंग का। इसका मतलब है कि लाल रंग किरणों से सबसे कम फैलती है। अगर कोई भी किरण जो है लाल रंग पर डाली जाए तो उसका जो बिखराव होता है वो कम होता है, सबसे कम होता है। इसीलिए खतरे का निशान लाल या फिर कहीं भी लाल कपड़ों का इस्तेमाल किया जाता है कि ताकि कोई भी किरण उस पर आए तो वो जो फैले ना और पता चल जाए यहाँ खतरा है। ठीक है, ये क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछा जाता है कि खतरे की निशान आखिर लाल क्यों होता है, क्यों इसलिए होता है क्योंकि उस पर कोई भी किरण पड़े तो वो फैलता नहीं है। ठीक, अब बात कर लेते हैं प्राथमिक रंग और द्वितीयक रंग के बारे में। प्राइमरी एंड सेकेंडरी जो कलर होते हैं कौन कौन से होते हैं। प्राथमिक रंग मोस्ट इंपॉर्टेंट लाल, हरा, नीला, सिर्फ लाल, हरा, नीला। ठीक है, आपको एक कहानी सुनाता हूँ कि गांव में अक्सर जो है स्त्रियां जो है अपने पति का नाम नहीं लेती हैं। तो एक बार की बात है, तो एक स्त्री ने दूसरी स्त्री से पूछा कि आपके पति का क्या नाम है, तो उसने बताया कि मेरे पति का वही नाम है कि जिसको देखकर ट्रेन जो है चल देती है और जिसको देखकर ट्रेन रुक जाती है। मतलब मेरे पति की इतनी पावर है कि जिसको देखकर ट्रेन चल देती है और जिसको देखकर ट्रेन रुक जाती है। तो मतलब जो है हरी लाल, मतलब उस महिला के पति का नाम था हरी लाल। मतलब उसके हरी को देखा ट्रेन चालू हो गई, चल दी, और लाल को देखा ट्रेन रुक गई। मतलब इतना पहुंचा वाली पहुंचा वाली इंसान थी वो। तो हरी लाल, ये जोक है एक बता रहा हूँ आपको। तो प्राथमिक रंग उसी प्रकार से हरा, लाल और नीला भी होता है। ठीक है, और द्वितीयक रंग क्या होता है, इन्हीं का जब मिश्रण कर देंगे, हरा लाल, ठीक है, लाल नीला, तो इसका जब मिश्रण कर देंगे जो भी कलर आपको प्राप्त होगा वो सब द्वितीयक रंग या सेकेंडरी कलर होते हैं। इंपॉर्टेंट है सब कुछ। आगे बात करते हैं किस तापमान पर पानी का घनत्व जो है अधिकतम होता है। सबसे ज़्यादा जो पानी का डेंसिटी कहाँ होता है, किस तापमान पर, तो चार डिग्री सेल्सियस पर, चार डिग्री सेंटीग्रेड पर सबसे ज़्यादा पानी का घनत्व होता है। उससे नीचे जाएंगे तो वो घटता जाएगा, यहाँ उल्टा होता है। ठीक है, आगे बात करते हैं जल जब जमता है, यानी जमने का मतलब हिमांक बिंदु, तो उसके घनत्व पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो घट जाता है। जब जीरो डिग्री सेल्सियस पे आता है तो पानी जो है जम जाता है, तो उसका जो घनत्व होगा वो कम हो जाएगा। चार डिग्री से नीचे आएंगे तो वो कम हो जाएगा। सबसे ज़्यादा जो घनत्व होगा वो चार डिग्री सेल्सियस पर होता है जल का। जल जमने पर आयतन पर क्या प्रभाव पड़ता है, जो उसका जो जगह घेर, आयतन का मतलब जितना एरिया घेर रहा है वो जगह घेर रहा है। तो मान लीजिए पानी है, ठीक है, ये जब जम जाएगा तो इसका आयतन जो है बढ़ जाएगा, यानी थोड़ा सा ये आयतन और ले लेगी। चलिए बात करते हैं, आप देखते होंगे फ्रिज वगैरह में आप जब बर्फ़ अपने घर पे जमाते हैं, छोटे छोटे खाने फ्रीजर में होते हैं, अगर थोड़ा सा भी उसमें आप पानी डाल देंगे तो जब जमता होगा तो फैल जाता होगा, पूरा अच्छे से शेप में आ जाता होगा। तो जब भी जो है कोई चीज़ जमता है तो उसका आयतन जो है बढ़ जाता है। आगे बात करते हैं कि यदि ठोस में कोई अशुद्धि विद्यमान हो तो उसका गलनांक जो है कम हो जाता है। आप कुल्फ़ी, आइसक्रीम वगैरह खाते हैं तो पूरा शुद्ध नहीं होता है, उसमें कुछ ना कुछ अशुद्धियाँ मिलाई जाती हैं कि जिससे उसका जो गलनांक कम हो सके और जल्दी वो गले ना। जैसे आप कुल्फ़ी खाते होंगे तो कुल्फ़ी में नमक मिलाया जाता है, अशुद्धि जो होती है नमक, खूब सारे नमक कूट के उसी में डाले होते हैं नीचे से बर्फ़ में, ताकि वो जो है गले ना। और उसके अंदर भी वो लोग कुल्फ़ी में भी नमक वगैरह डालते हैं।
इसीलिए जो है उसका गलनांक कम हो जाता है। फ़ारेनहाइट पैमाने में शुद्ध जल जो होता है उसका क्वथनांक, बॉइलिंग पॉइंट, क्वथनांक का मतलब जिसमें उबाल हो, जो खौलता हो जब, तो फ़ारेनहाइट में 212 डिग्री फ़ारेनहाइट पर, ठीक है। प्रकाश की गति ध्वनि की गति से तेज होती है। आप सबको पता होगा कि जब भी बारिश होती है तो बादल पहले जो है चमकता है, उसके 10 सेकंड या 20 सेकंड बाद जो है गरजता है। तो इसका मतलब होता है कि प्रकाश की गति जो है ध्वनि की गति से तेज होती है, ठीक। मनुष्य का सामान्य जो तापमान होता है वो लगभग सैंतीस डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है, सैंतीस डिग्री, और फ़ारेनहाइट में तो अट्ठानवे दशमलव चार फ़ारेनहाइट के आसपास, ठीक। अब बात कर लेते हैं हम लोग प्रकाश प्रकीर्णन के उदाहरण, इंपॉर्टेंट है। आपसे जो पूछा जाएगा कि आकाश का नीला रंग किसके कारण होता है, तो प्रकाश प्रकीर्णन। तो प्रकाश प्रकीर्णन के हम लोग कुछ महत्वपूर्ण उदाहरण लेंगे जो आपके बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। प्रकाश प्रकीर्णन के निम्नलिखित उदाहरण ये हैं, जैसे आकाश का नीला रंग दिखाई देना, समुद्र का रंग नीला होना, सूर्योदय व सूर्यास्त के समय सूर्य का लाल होना, अंतरिक्ष का काला दिखना, ठीक है। ये सब बातें जो हैं वो किसके कारण ऐसे होती हैं, ऐसा होता नहीं लेकिन ये भ्रम है, किसके कारण, ये प्रकाश प्रकीर्णन के कारण होता है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं कि अपवर्तन के, अपवर्तन के कारण कैसे दिखाई देते हैं। जो तारों का टिमटिमाना, जो आकाश में हमको तारे जो है टिमटिमाते हैं दिखाई देते हैं, वो अपवर्तन के कारण। बाल्टी में पड़ा सिक्का, ठीक है, बाल्टी में जो पड़ा सिक्का है वो ऊपर दिखाई देता है, वो अपवर्तन के कारण। और पानी में डूबी छड़ का जो है टेढ़ा होना, अगर पानी में कोई छड़ डालेंगे तो लगेगा तिरछा है, टेढ़ा है, तो वो किसके, प्रकाश के अपवर्तन के कारण। चलिए आगे बात कर लेते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन के बारे में। हीरे का चमकना, ठीक है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन है। रेगिस्तान में मरीचिका, मरीचिका का मतलब अगर आप रेगिस्तान में दूर से देखेंगे तो आपको लगेगा पानी है, तो इस प्रकार का जो है ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण रेगिस्तान में मरीचिका। और कांच के चटका भाग का चमकना, जैसे आप कोई कांच हो टूट जाए कई भागों से, वो अलग नहीं हो, लेकिन जहाँ जहाँ से वो चिटका रहेगा वो चमकेगा, किसके कारण, वो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण, रिफ्लेक्शन, ठीक। पानी में पड़ी परख नली का चमकना और पानी में चमकते बुलबुले, ये सब जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होते हैं। आगे बात करते हैं लेज़र और मेजर की। इसका फुल फॉर्म बहुत पूछा जाता है, लेज़र और मेजर। आप देखते होंगे लेज़र प्रिंटिंग, लेज़र लाइट, तो ये जो लेज़र है इसका पूरा नाम होता है light amplification by stimulated emission of radiation, ये होता है लेज़र का। और मेजर का पूरा नाम होता है microwave amplification by stimulated emission of radiation, M for microwave, बाकी सब चीज़ें वही रहेगी। तो ये भी जो आप लोग कर लीजिएगा। पिछली बार पेट में यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था। पिछली बार साथियों पेट से physics में दो क्वेश्चन और केमिस्ट्री से दो क्वेश्चन, वहीं बायो से एक क्वेश्चन पूछा गया था। बात लोग मैराथन ज़्यादा लेते हैं बायोलॉजी की, physics केमिस्ट्री को कोई ध्यान नहीं देता, जो कि चार नंबर आपकी यही दिलाएंगे। तो इसके बाद वाली जो वीडियो आपकी मैराथन आएगी वो केमिस्ट्री की, और फिर जो इसके बाद वाली वीडियो वो आएगी बायोलॉजी की। वो वीडियो तीनों जो है आज ही आपको मिलेगी, क्योंकि अब समय बहुत कम है आपके पास, तो इसीलिए सारी मैराथन अब पर डे आपको अवेलेबल करा दी जाएगी। और चैनल पे आप लोग नए हैं तो जाकर देख लीजिए और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। प्रकाश वर्ष किसके मापन की इकाई है? तो प्रकाश वर्ष जो है ये पेट पेट में यही क्वेश्चन ही डायरेक्ट पूछ लिया गया था, प्रकाश वर्ष किसके मापन की इकाई है? तो प्रकाश वर्ष एक वर्ष में निर्वात में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी, ठीक है, निर्वात में, क्योंकि निर्वात में ध्वनि की चाल शून्य होती है, वहीं निर्वात में प्रकाश जो है सर्वाधिक गति से अपना माध्यम बनाता है। तो प्रकाश वर्ष जो है एक वर्ष में निर्वात में प्रकाश द्वारा चली गई कुल दूरी प्रकाश वर्ष का मात्रक है, ठीक है। पेट ये आया था प्रीवियस ईयर। एक प्रकाश वर्ष बराबर नौ दशमलव चार छः गुणे दस की घात पंद्रह मीटर होता है। और दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई जो होती है वो पारसेक होती है, और एक, एक पारसेक बराबर तीन दशमलव छब्बीस प्रकाश वर्ष, ठीक है। दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई पारसेक, और एक पारसेक बराबर तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष। अब कुछ महत्वपूर्ण यंत्र हैं और उसके यंत्र के बारे में देखेंगे कौन सा यंत्र किस भांति कार्य करता है। जैसे ट्रांसफार्मर, ठीक है, तो ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है, वो है विद्युत चुंबकीय प्रेरण। विद्युत चुंबकीय प्रेरण इसका कार्य क्या होता है ट्रांसफार्मर का, कि वो उच्च प्रत्यावर्ती धारा को निम्न प्रत्यावर्ती धारा को बदलता है और निम्न प्रत्यावर्ती धारा को उच्च प्रत्यावर्ती में। ये जो ट्रांसफार्मर आप देखते हैं जो बिजली बिजली वाला, ठीक है, वो हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज और लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में ये ट्रांसफार्मर ही जो है करता है, एसी डीसी वाला काम। बाकी डायनमो का कार्य क्या है, डायनमो जो है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है। जो डायनमो है वो एक यंत्र है और यंत्र से हम विद्युत प्राप्त करते हैं डायनमो के माध्यम से, डायनमो मोटर। बाकी विद्युत मोटर क्या है, विद्युत मोटर जो है ये विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। जो इलेक्ट्रिक मोटर है आपके, आप देखते होंगे आजकल बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट बढ़ावा दे रही है इलेक्ट्रिक मोटर को ताकि पर्यावरण का संरक्षण किया जा सके। तो उसमें क्या होता है, बिजली के माध्यम से हम गाड़ी को समझ लेते हैं, गाड़ी चलाते हैं तो गाड़ी एक यंत्र हो गया, काम के पर्पज से आ रहा है, ठीक है। बात कर लेते हैं और कुछ मोमबत्ती। मोमबत्ती किस बात काम करती है, मोमबत्ती ये रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलती है। मो-, मो-, मोम जो है एक केमिकल है, उसको चेंज कर देता है, ठीक है, लाइट में, लाइट एनर्जी में, प्रकाश ऊर्जा में। लाउड स्पीकर, लाउड स्पीकर जो है विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है, विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। और माइक्रोफोन जो है वो ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। आपको सीधा सीधा अगर दिमाग लगाएंगे तो वैसे भी पता चल जाएगा। जो लाउड स्पीकर, लाउड मतलब होता है तेज़ी से, स्पीकर मतलब बोलना, जिसमें हम लोग धीरे से बोलते हैं बहुत तेज़ी से सुनाई देता है, मतलब वो इलेक्ट्रिक के माध्यम से हम लोग बोलते हैं और जाता है वो वॉल्यूम के माध्यम से, ध्वनि के माध्यम से। उसी प्रकार माइक्रोफोन में हम बोल रहे हैं लेकिन वो जा रहा है जिस प्रकार से आपके पास विद्युत ऊर्जा के रूप में, ठीक है। तो ये हो गया लाउड स्पीकर और माइक्रोफोन। बात कर लेते हैं रेक्टिफायर, दिष्टकारी इसको हिंदी में बोलते हैं। ये जो है एसी करंट को डीसी करंट में बदलता है। रेक्टिफायर का काम है एसी करंट को डीसी करंट में बदलना। अगला है ट्रांसफार्मर और डायनमो की खोज। ट्रांसफार्मर और डायनमो दोनों की खोज किया था फैराडे ने। डायनामाइट का आविष्कार किया था अल्फ्रेड नोबेल ने और 1901 से नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। ये स्वीडिश के वैज्ञानिक थे, स्वीडन के, इसीलिए उनके नाम पर नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। इन्होंने डायनामाइट का खोज किया था।
टेलीविज़न का खोज किए थे जेल बेयर्ड, भारी जल का खोज किए यूरे, ऑक्सीजन का खोज किए थे प्रिस्टले सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में। बात करते हैं और महत्वपूर्ण खोजों के बारे में। एक्सरे की खोज प्रोफेसर रॉन्टजन अठारह सौ पंचानवे में, प्रकाश वैद्युत प्रभाव का खोज आइंस्टीन ने किया था और इसी जो प्रकाश वैद्युत प्रभाव को सापेक्षता का सिद्धांत भी कहा जाता है, इसीलिए आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि पूछा जाता है कि आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया गया था, तो विज्ञान के क्षेत्र में प्रकाश वैद्युत प्रभाव या सापेक्षता का सिद्धांत, theory of relativity. Diode bulb का आविष्कार सर जे एस फ्लेमिंग ने, ट्रायोड बल्ब का आविष्कार फॉरेस्ट ने, फोटोग्राफी जो धातु में होती है उसका आविष्कार नीपसे ने, रमन प्रभाव सी वी रमन ने, चंद्रशेखर वेंकट रमन 1928 में करते हैं 28 फरवरी को, इसीलिए 28 फरवरी को विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। और आगे चलकर 1930 में सी वी रमन, रमन को भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से नवाजा जाता है। रेडियो एक्टिविता इसकी खोज हेनरी बेकरेल ने की थी और रेडियम की खोज मैडम क्यूरी ने की थी। ठीक है, अब बात करते हैं कि धातुएं अच्छी चालक होती हैं क्यों? धातुएं अच्छी चालक क्यों होती हैं? क्योंकि उनमें धारावाहक जो, जो धारावाहक है उसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। ये क्वेश्चन पेट में पिछली बार पूछा गया था कि धातुएं अच्छी चालक होती हैं, उनमें धारा वाहक कैसे होते हैं, तो उसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, धारावाहक जो है मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। ये क्वेश्चन पिछली बार पेट में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है कि एक परिपथ में विद्युत धारा जो है कब प्रवाहित होती है? तो एक परिपथ में विद्युत धारा तब प्रवाहित होगी जब स्विच जो है बंद होने, होने पर। स्विच जब बंद रहेगा तो विद्युत धारा जो है ऑटोमेटिक उसके बाद धीरे से प्रवाह कर जाएगी। तो ये क्वेश्चन पिछली बार पेट में पूछा गया था। ज़्यादा जानकारी के आप लोग इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप लोग जाकर मुझे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। आपको पेपर वगैरह चाहिए तो मैं आपको सेंड कर दूंगा। देखिए पीडीएफ इसका नहीं मिलता है अभी क्योंकि मेरे पास टेलीग्राम चैनल नहीं है। पेट एग्जाम के बाद टेलीग्राम चैनल बनेगा, फिर जो है आगे हम प्रोवाइड कराएंगे। देखिए पीडीएफ बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है, आप पढ़ाई अगर कर रहे हैं तो पीडीएफ बना भी सकते हैं, लिख भी सकते हैं। जिस प्रकार से मैंने नोट्स किया है वैसे आप भी नोट्स कर सकते हैं, बस थोड़ा समय लगता है, लेकिन अच्छे से कम से कम तैयारी आपकी पूरी हो जा-, हो सकती है, बार बार वीडियो नहीं देखना पड़ता। जिन पदार्थों से होकर विद्युत धारा नहीं गुजरती है उन्हें हम लोग विद्युत रोधी कहते हैं। अब विद्युत रोधी कुछ महत्वपूर्ण है, जैसे एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, अगर आप लोग टेस्ट वगैरह लगाते होंगे तो पूछा जाता होगा कि इनमें से निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत रोधी है। तो जहाँ से विद्युत प्रवेश नहीं कर सकती उसमें लाख है, सीसा, एबोनोनाइट, एबोनाइट, कास्ट, रबर, अभ्रक, सल्फर, शुष्क हवा, सिल्क, इन सब में जो है विद्युत प्रवेश नहीं कर पाती, इसलिए इन लोग हम लोग इसे विद्युत रोधी कहते हैं। अगला है शुद्ध पानी विद्युत का खराब सुचालक होता है, सही बात है। जो आपका डिजिटल वाटर है, जो आपका शुद्ध पानी है, वो विद्युत का जो है खराब सुचालक होता है। और ऊर्जा के जो प्राकृतिक स्रोत की बात करते हैं ऊर्जा में, तो ऊर्जा के जो प्राकृतिक स्रोत हैं उसमें लकड़ी, कोयला और सूर्य, ये सब नेचुरल चीज़ें हैं। ब-, बाकी बात करते हैं कृत्रिम या अप्राकृतिक बातें, जो वो विद्युत आपका है वो जो है अप्राकृतिक है, हम लोग उसको प्राकृतिक से कन्वर्ट करते हैं अप्राकृतिक में, तो विद्युत जो आपका प्राकृतिक अप्राकृतिक स्रोत है। तो इस प्रकार से आज हमने जो है सामान्य विज्ञान में physics का मैराथन क्लास देख लिया है। अब आपकी जो सेकंड मैराथन आएगी वो होगी केमिस्ट्री की, और उसमें हम लोग पढ़ेंगे रसायन विज्ञान। physics में कोई भी टॉपिक आपका छूटा नहीं है, ठीक है। जितना भी हो सका मैंने आपको पूरा जो है एक्सप्लेन किया, अच्छे से अच्छे से पढ़ाया। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी दबा लीजिए और प्लेलिस्ट में जा, प्लेलिस्ट में जाकर UPSSSC PET की सारी मैराथन क्लासेस को आप लोग प्यार से देखिए, सब कुछ आपको आराम से समझ में आ जाएगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है। और पेट के अब ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं, बारह दिन और आप, आपके पेपर के हैं, तो तैयारी में लग जाइए, पूरी मैराथन अच्छे से देखिए। और मैं आपको आज physics का हो गया, केमिस्ट्री मैथ, केमिस्ट्री बायो वो भी आज आपका हो जाएगा। कल जो मैराथन मैं आपको दूंगा उसमें होगा ज्योग्राफी और फिर हिस्ट्री का एक जो बचा है बस, इसके बाद सारी मैराथन खत्म हो जाएगी। फिर आपका सिर्फ करंट बचेगा, तो करंट भी आपको दो या तीन दिनों में पूरा करंट अफेयर्स तीन वीडियो में मैं करवा दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी मित्रों तक पहुंचे कि पेट की मैराथन क्लास पूरे यूट्यूब के इतिहास में ऐसा मैराथन किसी ने नहीं कराया है, ठीक है। तो जाइए वीडियो को देखिए, सारे क्वेश्चन आपके लगभग यहीं नाइन्टी फाइव परसेंट जो है यहीं से क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में केमिस्ट्री के मैराथन में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।